तस्वीरें देखी आपने, तस्वीरों में जो कुछ आपने देखा उससे अंदाजा ये लगाइए कि क्या हाल है इस सड़क का। सड़क वो सड़क है मध्य प्रदेश की जहां सबसे ज्यादा वाहन गुजरते हैं, वो है भोपाल इंदौर हाईवे। भोपाल से इंदौर वाले रोड पर बहुत बड़ी संख्या में वाहन निकलते हैं और यहाँ एक आध किलोमीटर का जाम नहीं था ये जो शुरुआत में मैंने तस्वीरें दिखाई आपको, ये लंबा जाम, कई किलोमीटर तक जाम, लोग घंटों परेशान। वजह, Pradeep Mishra जाने माने कथावाचक, उनका कार्यक्रम था कांवड़ यात्रा का। तो Sehore के अमलाहा के पास की ये तस्वीर है जहां देर रात यात्री परेशान होते रहे, लंबा जाम लगा रहा, घंटों लोग फंसे रहे, पुलिस प्रशासन के पसीने छूट गए इस जाम को खुलवाने में, लेकिन वाहन जहां खड़े थे वहीं खड़े रहे, कई घंटे तक लोगों का हाल यही रहा। दरअसल मैं आपको बता दूं, कांवड़ यात्रा कार्यक्रम आयोजित किया गया Pradeep Mishra की तरफ से। Pradeep Mishra के इस कांवड़ यात्रा में प्रदेश भर के भक्त उमड़ पड़े। ठीक है, धार्मिक आयोजन है, आस्था है, आस्था सबकी होती है, आस्था एक जो है वो विषय अध्यात्म का है, लेकिन इस तरीके से लोग परेशान हों तो शायद इसको सही नहीं ठहराया जा सकता। हालांकि Pradeep Mishra कह रहे हैं कि बड़ा अद्भुत संयोग है और कई वर्षों बाद सावन में ऐसा संयोग बना है। सुन लीजिए।
सभी कावड़ यात्रियों को बहुत बहुत साधुवाद है, बधाई है। और 72 वर्ष में ऐसा सावन आया है जिसकी कावड़ चल रही है बाबा की।
Pradeep Mishra दिन से ही ये कार्यक्रम की शुरुआत कर चुके थे। आप सोचिए दिन में क्या हाल सड़क पर और शहर की सड़कों पर भी कैसे पुलिस प्रशासन के पसीने छूट रहे थे, वो भी आपको तस्वीरों में नजर आ रहा होगा। महिला पुलिसकर्मियों से लेकर तमाम पुलिसकर्मी भीड़ को कंट्रोल करने में लगे रहे, लेकिन इसका खामियाजा उनने भुगता जो अपने सफर के लिए निकले थे भोपाल इंदौर हाईवे पर। और बसों में बैठे यात्री हों, निजी वाहन से चलने वाले यात्री हों, सबका हाल बेहाल नजर आया, क्योंकि ये जाम खुलता हुआ नहीं दिखा। काफी घंटे तक लोग, आप सोचिए अंदाजा कि ऐसा रास्ता, अमलाहा जगह है Sehore के पास, वहां पर घंटों तक ये जाम लगा रहा। और ऐसा पहली बार नहीं हुआ है। प्रशासन के सामने ये चुनौती होती है कि Pradeep Mishra के कार्यक्रम को अनुमति तो देना ही है, Pradeep Mishra क्या कोई भी दे देंगे धार्मिक आयोजन की अनुमति, लेकिन पिछले वर्ष भी ऐसा हाल हुआ था महाशिवरात्रि के मौके पर कि भोपाल इंदौर हाईवे पूरी तरीके से जाम हो गया था, घंटों लोग फंसे रहे थे और एक दो दिन नहीं, कई दिनों तक ऐसा ही जब तक कार्यक्रम चल रहा था। एक बार फिर वही स्थिति हुई। Pradeep Mishra, आपको याद होगा, हाल में नाक रगड़कर माफी भी मांगी थी उन्होंने राधा रानी के मंदिर में। अब ये माफी मांगने वाली बात Pradeep Mishra खुद समझ सकते हैं ज्यादा बेहतर कि अगर लोग परेशान होंगे तो माफी उन लोगों से कौन मांगेगा। Sehore से आप तक खबर पहुंचाई नवेद जाफरी ने। आप देखते रहे।